Hello and welcome student. Student आज की वीडियो फिर से हमारी रहेगी हिस्ट्री बेस, जो कि आपके अपकमिंग exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज का आपका पहला क्वेश्चन है, Gandhi called for an all India hartal strike to protest against Rowlatt Act on six April, ठीक है, 1918, 1919, 1926 या 1925। जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। I hope सबने गेस कर लिया होगा। ये तो पता ही है आपको, रोलेट एक्ट जो था जस्टिस रोलेट ने किया था। कब किया था? 1919 में, और इसी की वजह से जलियांवाला बाग कांड हुआ था, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा स्टूडेंट वो है बी, ठीक है, इसका आंसर यही रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 60 आपके सामने है, जल्दी से इसका आंसर देने की कोशिश करें। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि at Jallianwala Bagh meeting dash order the troops to open fire. बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, अगर थोड़ा सा भी आपने अच्छे से पढ़ा है तो आप इसका आंसर दे सकते हैं। देखते हैं कितना इसका, कितने लोग इसका आंसर सही से आंसर देने की कोशिश करते हैं, ठीक है। मैक्सिमम लोग तो डेट याद रखते हैं। तो किसने मीटिंग के टाइम पे फायरिंग का ऑर्डर दिया था इनमें से? क्या वो बैन था, इरविन था, डायर था या मोंटेग्यू था? जल्दी से बताइए, जल्दी से इसका सही आंसर बताने की कोशिश करिए। तो सबको पता होगा इसका सही आंसर। तो इसका आंसर है Dyer. C is right answer for this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से इसका भी आंसर देने की कोशिश करें। क्या कह रहा है इसका क्वेश्चन, क्या कह रहा है कि the inquiry committee on Jallianwala Bagh incident was headed by. Inquiry committee on Jallianwala Bagh जो था, ये इंसिडेंट कौन हेड कर रहा था? मतलब जब जलियांवाला बाग कांड हुआ, ठीक है, उसकी इंक्वायरी के लिए कमेटी बिठाई गई, ठीक है, वो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताएंगे कौन सी कमेटी थी, सबको पता होगा, बहुत ही इजी है, ठीक है। चलो बता ही देता हूँ, उसको, उसका नाम था हंटर, हंटर कमीशन, ठीक है, याद रहेगा आपको, बड़ी बार क्वेश्चन पूछा गया इसके ऊपर भी, ठीक है। तो उस कमेटी को मतलब कौन हेड कर रहा था ये बताइए आप, ठीक है। डायर था, इरविन था, हंटर था या फिर साइमन था। जो मैंने आपको अभी बताया कि इंक्वायरी करने के लिए जलियांवाला बाग कांड को, ठीक है, जो कमेटी बनाई थी उसका नाम था हंटर कमीशन, तो इसी से तो इसका नाम होगा, हेड के नाम से मैक्सिमम टाइम नाम पड़ता था। तो इसका आंसर ना मेरे हिसाब से क्या होगा, सी होगा। तो सी इसका राइट आंसर ही है, याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कहते हैं new lamps for old was written by, ठीक है, The new lamps for old was written by, इनमें से किस आदमी ने ये लिखा है, new lamps for old book लिखी है, जल्दी से बताएं कौन इस बुक का राइटर था। विपिन चंद्र पाल, औरगोविंद घोष, बीजे तिलक या अश्विनी कुमार, इन सब में से कौन सा इसका सही आंसर होगा। जल्दी से कमेंट करने की कोशिश करिए इसका आंसर। देखते हैं कितने बच्चे सही आंसर करते हैं इसका। तो I think सबको पता होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो B, Aurobindo Ghosh, Aurobindo Ghosh is the right answer for this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसका भी जल्दी से आंसर देने की कोशिश करिए। क्वेश्चन नंबर 63 क्या कह रहा है, the Khilafat movement was organised by, इस खिलाफत मूवमेंट को किसने ऑर्गेनाइज किया था? जिना, ठीक है, आ, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, अली ब्रदर या आगा खान, जल्दी से बताएं। सबको पता होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर है स्टूडेंट वो है Ali brother, C is right answer for this. ठीक है, खल-, खिलाफत मूवमेंट किसके लिए की गई थी ये जल्दी से बताएं, और किसके बाद की गई थी। ठीक है, अ, जब वर्ल्ड वार, अ, शुरू हुआ तो वर्ल्ड वार में, अ, इन्होंने जो कैलिफ थे, अ, टर्किश कैलिफ, उनकी पावर को छीन लिया था। उनकी पावर को रीगेन करवाने के लिए एक मूवमेंट शुरू की गई अली ब्रदर के द्वारा। ठीक है, शौकत एक का नाम था, दूसरे का मुझे याद नहीं है। ठीक है, तो याद रखें, तो उन्होंने ये मूवमेंट शुरू की थी ताकि उनके जो कैलिफ से उनकी पावर को वापस, अ, दिया जाए, ठीक है, ब्रिटिशर द्वारा, इसलिए ये मूवमेंट शुरू की थी। ठीक है, याद रहेगा आपको। आगा खान किसके, अ, फाउंडर थे, जल्दी से बताएंगे आप। ठीक है, 1906 में वो चीज़ बनी थी, जल्दी से बताएं। तो आगा खान ना मुस्लिम लीग के फाउंडर थे, ठीक है, याद रहेगा आपको। उसके बाद साथ में खिलाफत मूवमेंट कब स्टार्ट हुई थी, जल्दी से बताएं, कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बताएं, बहुत ही इजी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसका भी जल्दी से आंसर दीजिए। Khilafat movement was organised to protest against the injustice done to, ठीक है, किसके, अ, मतलब किसके खिलाफ, इनजस्टिस के खिलाफ, कहाँ पर इनजस्टिस हुआ था जिसके खिलाफ ये मूवमेंट स्टार्ट की गई थी, वो बताइए आप। क्या वो पर्शिया था, टर्की था, अराबिया था या इजिप्ट था? जल्दी से कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए इसका राइट आंसर। बहुत ही ईजी है, अभी जस्ट बताया था मैंने, टर्की के कैलिफ, ठीक है, याद है अभी मैंने आपको बताया था। तो इसका आंसर क्या रहेगा, B, B is the right answer for 64 question number. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके सामने है, जल्दी से आंसर दीजिए। 65 का कह रहा है कि who among the following was popularly known as frontier Gandhi, इनमें से कौन सा आदमी ऐसा था जिसे लोग पॉपुलरली किस नाम से पुकारते थे या जानते थे फ्रंटियर गांधी के, वो कौन था? हजरत मोहानी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद या फिर खान अब्दुल गफ़ार खान या फिर इकबाल खान। जल्दी से बताइए इनमें से क्या इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो राइट आंसर आप याद रखेंगे C Khan Abdul Ghaffar Khan is the right answer for this question. ठीक है, याद रहिए। चलिए आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which Indian mass movement began with the famous Dandi March of Mahatma Gandhi. Dandi March कब हुई थी? 1930 में। साबरमती आश्रम से अपने 72 डेलीगेट के साथ महात्मा गांधी चले थे। बाद में और लोग उनके साथ जुड़ गए थे और गुजरात के एक छोटे से विलेज डांडी में जाके इन्होंने साल्ट लॉ को ब्रेक किया। कब? 1930 में। ठीक है, एक मुट्ठी पर साल्ट बनाकर साल्ट लॉ ब्रेक करके वहीं पे इन्होंने अनाउंस किया था एक मूवमेंट को। ठीक है, एक इंडियन मास मूवमेंट को। उस मूवमेंट का नाम आपको बताना है। ठीक है, क्या वो खिलाफत मूवमेंट थी, क्या वो नॉन कॉरपोरेशन थी, क्या वो सिविल डिसोबीडियंस थी या क्विट इंडिया मूवमेंट थी? जल्दी से बताइए इसका क्या सही आंसर होगा। तो बात करते हैं इसके आंसर की, तो वो था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। कब हुई थी ये भी? 1930, जब दांडी मार्च में साल्ट लॉ ब्रेक किया था तब इसको स्टार्ट किया था। बाकी वाली मूवमेंट्स इससे पहले हुई हैं, मगर क्विट इंडिया मूवमेंट बाद में हुई है। ठीक है, खिलाफत मूवमेंट में बता चुका हूँ कब हुई है। कॉर्पोरेशन मूवमेंट 1920 में हुई थी। ठीक है, चलिए next question, question number 67। Where did Gandhi call the Congress Working Committee to announce the suspension of non-cooperation movement? ठीक है, याद रखिए किस जगह पर गांधी ने कॉल ऑफ किया था अपनी नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट को, अपनी नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट को किस जगह पे बंद किया था, जल्दी बताएँ। ठीक है, क्या वो बरदोली था, पूना था, कलकत्ता था या मद्रास था? जल्दी से बताएँ 67 का राइट आंसर। तो याद रखिए Bardoli is the right answer for this. सबको पता है कि नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट 1920 में स्टार्ट तो हुई थी, मगर 1922 में चौरी चौरा इंसिडेंट हो गया था जिसमें बहुत सारे पुलिस वालों को लोगों ने जला दिया था, जिसकी वजह से गांधी जी को मजबूरन अपनी नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट को बंद करना पड़ा। और नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट को बंद किया, और वो कहाँ बंद किया गया था? वो बरदोली के टाइम पे, बरदोली पे अनाउंस किया था बंद करने के लिए। और इसके बाद जस्ट ही गांधी जी को जेल हो गई थी। ठीक है, कुछ सालों के लिए, 5 से 6 सालों के लिए जेल हो गई थी, मगर उनकी इल कंडीशन मतलब बीमारी की वजह से उनको जल्दी से आ, मतलब जेल से छूट भी गए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से आंसर देने की कोशिश करिए। The first Swarajist conference was held at, तो पहली स्वराजिस्ट कॉन्फ्रेंस किस जगह पे हुई थी? अहमदाबाद, इलाहाबाद, मद्रास या बरदौली? जल्दी से बताएं 68 का राइट आंसर। तो right answer for this question is B Allahabad. Allahabad इसका सही आंसर होगा, याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे कह रहा है when the Simon Commission visited India the India the viceroy was, ठीक है, ये कब यहाँ पर आए थे, जल्दी से बताइए, या कौन था वाइसराय यहाँ पर? सॉरी, जब साइमन कमीशन इंडिया में आया तब इंडिया का वाइसराय कौन था? साइमन कमीशन कब आई थी? 1927 में, ठीक है, याद रहेगा आपको। और उस टाइम पे वाइसराय कौन था, वाइसराय कौन था, जल्दी से बताइए। ऑप्शन से Lord George, Lord Irwin, Lord Reading या लॉर्ड रिपन, जल्दी से बताएं 69 का राइट आंसर, ठीक है। तो याद रखिए जब साइमन कमीशन यहाँ पर आई थी तो तब यहाँ पे जो वाइसराय थे वो लॉर्ड इरविन थे, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, the number of member in the Simon Commission was, सबको पता साइमन कमीशन क्या थी, क्या करती थी, कब हुई, उसके कितने मेंबर थे वो बताने आपने, जल्दी से बताइए साइमन कमीशन के कितने मेंबर थे, याद रखिए 10 थे, 20 थे, 7 थे या 12 थे, जल्दी से बताइए। तो याद रखिएगा साइमन कमीशन के अंदर 7 मेंबर थे और सातों के साथ इंग्लिश मैन थे, ठीक है, सातों के साथ इंग्लिश मैन थे, ठीक है, इसी वजह से हड़ताल शुरू हो गई थी इनके खिलाफ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the revolutionary who was an accused in Lahore conspiracy case and who died in jail after 64 days fast was, ठीक है, वो रिवोल्यूशनरी जो अक्यूज था, किसका अक्यूज था? लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस का, लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस के अक्यूज्ड थे वो, और जेल में ही 64 डेज के फास्ट के बाद, मतलब उपवास के बाद, 64 दिन के उपवास के बाद उनकी जेल के अंदर ही डेथ हो गई थी। वो कौन थे? जतिन दास, सुखदेव, राजगुरु या बोथ ए एंड बी, इनमें से क्या इसका राइट आंसर होगा, जल्दी से बताएं। तो याद रखिए ये दोनों तो फांसी चढ़े थे किसके साथ? भगत सिंह के साथ। तो इसका आंसर ए होगा, Jatin Das is the right answer for 71 question number. चलिए याद रखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the only session of Indian National Congress which was presided by Mahatma Gandhi was held at, मतलब पूरे सेशंस में कांग्रेस ने बहुत सारे सेशंस किए थे, इसी तरह से आई, आईएनसी ने सेशन किए और इसी तरह से मुस्लिम लीग ने भी अपने बहुत सारे सेशन किए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जो आईएनसी के सेशंस थे उनमें अलग-अलग सेशंस में अलग-अलग प्रेसिडेंट रहे, प्रिसाइड किया अलग-अलग लोगों ने। महात्मा गांधी ने एक लौते, अ, जो का, कांग्रेस का सेशन था जहां पे इन्होंने प्रिसाइड किया था, ठीक है, वो कौन सा था वो बताना आपको। क्या वो बेलगाम वाला था, फैजपुर था, इलाहाबाद था, कराची था? ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है एसएससी के exam और बाकी यूपीएससी वगैरह और बाकी छोटे मोटे exam और इवन की jkssb के exam में भी क्वेश्चन ये देखेंगे। जल्दी से बताइए इसका क्या आंसर होगा। तो सब याद रखिए इसका जो राइट आंसर होगा स्टूडेंट वो है ए, Belgium is the right answer for this question. अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि Dandi March started from dash on 12 March 1930। Dandi March जो थी ये कब स्टार्ट हुई, कहाँ स्टार्ट हुई थी, जल्दी से बताइए। और 12 मार्च 1930, ठीक है, जल्दी बताइए। सूरत, साबरमती आश्रम, दिल्ली दरबार हॉल या फिर वदर नारायण, जल्दी से बताएं। I hope सबको पता होगा इसका आंसर, सबने गेस कर लिया होगा। तो बी मैंने बताया था। ये जो डांडी मार्च थी स्टार्ट कहाँ से हुई थी? 12 मार्च को स्टार्ट हुई थी साबरमती आश्रम से। गांधी जी 72 डेलीगेट्स के साथ वहां से निकले थे, ठीक है, और जाके पहुंचे थे डांडी गुजरात में। याद रहेगा आपको, खत्म गुजरात में हुई थी और डांडी जगह था, उस जगह का नाम डांडी था, याद रखें। अगला क्वेश्चन है, which among the following is called Magna Carta of English education. किसको इंग्लिश एजुकेशन का मैग्ना कार्टा इस नाम से पुकारा जाता है? जल्दी से बताइए। क्या वो वुड डिस्पैच था, हार्टोग रिपोर्ट थी, मैकुले मिनट था या नन ऑफ द अबोव? जल्दी से बताएं 74 का राइट आंसर। तो याद रखिए वुड डिस्पैच इसके लिए सही उत्तर होगा। सही आंसर है A, Wood dispatch is the right answer for this question. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से आंसर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि Lucknow pact was signed in. Lucknow pact कब साइन हुआ था, जल्दी से बताएं। 1909, 1916, 1919 और 1922। जल्दी से बताइए लखनऊ पैक्ट कब साइन किया गया? 1909, 1916, 1919 या 1922 को? जल्दी से बताइए। सबको पता होना चाहिए लखनऊ पैक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 1916 में हुआ था। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर प्रेशर डालने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऊपर दोनों ने हैंड शेक किए। अब कौन सी दोनों ने हैंड शेक किए होंगे? एक तो आईएनसी और दूसरी मुस्लिम लीग, दोनों ने हैंड शेक कर लिया। इकट्ठे होके ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डालने की बात की गई और एक चीफ आर्किटेक्ट बनाया गया जो सरोजिनी नायडू ने जिन्ना को सौंपा था, ठीक है, कि हमने क्या-क्या करना है और क्या-क्या यहाँ पर आपकी डिमांड्स पूरी की जाएंगी, वो सब कुछ, वो सब कुछ करके उनको सौंपा गया था, ठीक है। अब बात यहाँ पर क्वेश्चन अराइज होता है कि जिन्ना की एंट्री कब होती है। जिन्ना पहले मेंबर थे आईएनसी के, तो मुस्लिम लीग में कब ज्वाइन हुए? 1913 में हुए थे, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिए। 1919 में आपको पता है क्या क्या हुआ था आपका। एक तो जलियांवाला बाग कांड हुआ था और साथ में रोलेट एक्ट बना था। 1922 में भी एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ था, चौरी चौरा इंसिडेंट, ये सब कुछ पता है आपको। और 1909 में क्या हुआ था, मोर्ले मिंटो रिफॉर्म हुआ था, मोर्ले मिंटो रिफॉर्म, जिसमें पहली बार मुस्लिम लीग की डिमांड को माना गया था, सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड को माना गया था। उनकी फर्स्ट अचीवमेंट जो थी वहां पर पूरी हुई थी, याद रखिएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, with whom is the slogan do or die associate? किसने कहा था do or die? Subhash Chandra Bose, Lala Lajpat Rai, Bal Gangadhar Tilak या फिर महात्मा गांधी? इनमें से किस इंसान ने इस स्लोगन को बोला था do or die, करो या मरो? ठीक है, किसने कहा था जल्दी से बताइए। 76 के लिए राइट आंसर क्या होगा? तो सबको पता होना चाहिए महात्मा गांधी ने ये स्लोगन जारी किया था do or die, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे कह रहा है कि under which document the separate electorate was granted for Muslim. ठीक है, अभी जस्ट मैंने बताया था वो कौन सा डॉक्यूमेंट था जिसके मुताबिक सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड को पूरा किया गया था मुस्लिम लीग की। याद रखिए, बताइए जल्दी से, क्या वो साइमन कमीशन थी, कम्युनल अवार्ड था, मोर्ले मिंटो रिफॉर्म था या फिर मोंटे क्लेमफोर्ड, क्लेमफोर्ड था? जल्दी से बताइए। I hope सबको पता होगा इसका आंसर। मैंने जस्ट अभी ऊपर आपको इसके बारे में बताया था, तो इसका आंसर था सी। ये कब हुआ था? 1909 में हुआ था, ठीक है। तो ये डिमांड पूरी की गई थी और इसके बाद आईएनसी, अ, जो थी वो, अ, बाद में जाके पहले टूट चुकी थी और बाद में मुस्लिम लीग जो थी वो पूरी तरह साथ देना शुरू कर गई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट का, पहले भी दे रही थी, बाद में और ज़्यादा, ठीक है। और ये क्लेमफोर्ड रिफॉर्म कब हुआ था? ठीक है, ये हुआ था 1919 में, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए कह रहे हैं who said the Congress people are hungry for post. ठीक है, ये स्लोगन नया नया दिखेगा आपको। किसने कहा था कि कांग्रेस पीपल जो थे या वो हैं हंगरी, किसके लिए? पोस्ट के लिए। वो सारा काम किसके लिए कर रहे हैं? अपनी पोस्ट हथियाने के लिए। इनमें से कौन था? गोपाल कृष्ण गोखले, बीजी तिलक, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल या बैंकिम, बंकिम चंद्र च-, चटर-, चटर्जी। जल्दी से बताइए 78 के लिए राइट आंसर कौन होगा, किसने ये बात की गई थी? तो ये बात कहने वाला इंसान था B Bal Gangadhar Tilak is the right answer for this question. इन्होंने कहा था कि the Congress people are hungry for post, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसका भी जल्दी से आंसर देने की कोशिश करिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है, name the viceroy at the time of quit India movement. Quit India movement जब हुई थी, स्टार्ट हुई थी, ठीक है, तो तब इसका वाइसराय कौन था, ठीक है। चलिए ऑप्शंस पे, आपके पास ऑप्शंस थे स्टूडेंट, क्या थे? Lord Linlithgow, Lord Wavell, Lord Reading या लॉर्ड माउंटबेटन। जल्दी से बताइए।
ठीक है, तो आंसर था इसका A, Lord Linlithgow is the right answer for this question. ठीक है, क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम पे जो वाइसराय थे वो यही थे, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आपके सामने है, कह रहा है कि होम रूल लीग जो थी 1915 में हुई थी। ये क्वेश्चन ये बन गया आपका, कब हुई थी? 1915 में। करने वाले कौन से इंसान थे? ठीक है, वो थे दो बंदे थे, एक था बाल गंगाधर तिलक और दूसरा था एनी बेसेंट। मगर क्वेश्चन में पूछा क्या गया है कि ये आइडिया किसका था, तो अगर आइडिया पूछा जा रहा है तो उसके लिए आप सीधा देखोगे एनी बेसेंट को। ठीक है, ये आइडिया लाने वाली थी एनी बेसेंट, क्योंकि ये आयरलैंड की थी, आयरिश थी, और इसने वहां पर देखा था कि लोगों ने अपने हक के लिए जब इस मूवमेंट को लाया था तो लोगों के हक उनको मिलना शुरू हो गए थे, इसलिए इसने इसके ऊपर, अ, बात की किसके साथ, आईएनसी के साथ। मगर आईएनसी इनकी बातों में नहीं आई और उन्होंने इनकी डिमांड को नहीं माना, इनकी बातों को नहीं माना, जिस वजह से ये लेट होगी। और इससे पहले किसने शुरू किया? बाल गंगाधर तिलक ने, और उसके बाद एनी बेसेंट ने स्टार्ट किया, याद रखिएगा। अच्छा, गोपाल कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले को क्या माना जाता है, जल्दी से बताइए मुझे। गोपाल कृष्ण गोखले कौन थे? ये पॉलिटिकल गुरु थे किसके? मोहनदास करमचंद गांधी के, याद रखिएगा महात्मा गांधी के ये पॉलिटिकल गुरु थे, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे कह रहे हैं कि home rule movement was aimed at, इसका मेन एम क्या था? कंप्लीट इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया, पूरी आज़ादी इंडिया के लिए, या कंप्लीट ऑटोनॉमी ऑफ इंडिया, या फिर सेल्फ गवर्नमेंट। ठीक है, सेल्फ गवर्नमेंट बनी जाए इंडिया के लिए जो ब्रिटिश कॉमनवेल्थ के अंदर ही हो, मतलब राज वही करेंगे मगर एक सेल्फ गवर्नमेंट बनाई जाए इंडिया के लिए, लार्जर पार्टिसिपेशन की जाए इंडियंस की इंडिया में, ठीक है, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन में ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करे कौन? इंडियंस, इंडिया की गवर्नमेंट में। आप मुझे बताइए इसमें से क्या इसका सही आंसर होगा? ये हुई तो 1915 में थी, आइडिया दिया था किसने, जिस अभी आपने पढ़ा एनी बेसेंट ने, और दोनों ने स्टार्ट की थी। किस किसने स्टार्ट की थी? एक तो थे बाल गंगाधर तिलक और दूसरे थी एनी बेसेंट। ठीक है, और दोनों का मेन मकसद क्या था? ताकि सेल्फ गवर्नमेंट बनाई जाए इंडिया के लिए within the British Commonwealth. C इसका सही आंसर होगा। ठीक है, और साथ में अगर बात करूं तो दोनों के न्यूज़पेपर कौन कौन से थे उनके भी नाम याद कर लेना, किस किस के? तिलक के और एनी बेसेंट के। ठीक है, एनी बेसेंट के न्यूज़पेपर और किस किस एरिया में इन्होंने इस मूवमेंट को स्टार्ट किया था, इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछे गए। अगला क्वेश्चन आपके सामने, to campaign To campaign for home rule mistress mistress Annie Besant publish the newspaper. वो कौन कौन से न्यूज़पेपर पब्लिश करती थी, ठीक है, कंपेन करने के लिए? New India and Commonwealth, Young India and Home Rule News, Maratha and Kesari या होम रूल कॉरियर। जल्दी से बताइए क्या इसका आंसर होगा 82 का, ठीक है। तो याद रखिए एनी बेसेंट के न्यूज़पेपर का नाम था न्यू इंडिया एंड कॉमनवेल्थ। इन तीनों में, बाकी तीनों में, इन तीनों में, बाकी के तीनों में आप मुझे बताइए तिलक के न्यूज़पेपर कौन कौन से थे, जल्दी से बताइए, ठीक है। तो सबको पता होगा इसके बारे में भी। तो तिलक के न्यूज़पेपर जो थे वो मराठा और केसरी थे, जिनमें वो कंपेन करते थे इसके बारे में, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 83 आएगा आगे। क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है student, Bal Gangadhar Tilak earn the epithet of the Lokmanya during. इनको लोकमान्य का टाइटल किस टाइम पे मिला था? His trial in 1907 to 8, जब इनकी ट्रायल चल रही थी 1907 से 8 के बीच में, लखनऊ पैक्ट ऑफ 1916 वाला, या फिर होम रूल मूवमेंट की वजह से, या कांग्रेस का सेशन जो हुआ था 1917 में, ठीक है। जल्दी से बताइए इन चारों में से क्या सही इसका आंसर होगा। तो अगर बात करें तिलक के टाइटल की, इनको लोकमान्य तिलक का टाइटल किस मूवमेंट की वजह से मिला था, वो था होम रूल मूवमेंट। सी इसका सही आंसर होगा, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 84 सामने है, जल्दी से इसके आंसर देने की कोशिश करिए। क्या कह रहा है क्वेश्चन आपका, एनी बेसेंट जो थी become the first women president of the INC in, ठीक है, ठीक है, ये इंग्लिश थी और पहली इंग्लिश प्रेसिडेंट बनी, ठीक है। इंडियन थी सरोजनी नायडू, ये भी याद रखिएगा। इंडियन कौन थी? सरोजनी नायडू थी, मगर फर्स्ट जो थी वो ये थी। इंडियन पूछी जाए तो आप सरोजनी नायडू करोगे, इंग्लिश पूछी जाए तो इसी को टिक करोगे, अगर कुछ ना लिखा हो खाली वुमेन प्रेसिडेंट लिखा हो तो आप इसी को टिक करोगे। ये कब बनी थी Annie Besant first women president? 1960, 1917, 1918 या 1920? जल्दी से बताएं 84 का राइट आंसर, कौन से टाइम पे, कौन सी डेट पे ये आईएनसी के सेशन में ये प्रेसिडेंट बनी थी? तो 84 का जो राइट आंसर होगा स्टूडेंट वो B 1917 is the right answer. Congress के 1917 के सेशन में ये प्रेसिडेंट बनी थी। Rabindranath Tagore surrender his knighthood in protest against, किसके खिलाफ प्रोटेस्ट करते वक्त रविंद्रनाथ टैगोर जो थे उन्होंने अपने टाइटल को छोड़ा था नाइटहुड के? जल्दी से बताएं, martial law in the Punjab, Jallianwala Bagh tragedy, Rowlatt Act या ऑल ऑफ द अबोव? जल्दी से बताइए।
तो 85 का जो आंसर होगा वो है बी, जलियांवाला बाग कांड 1919 में बैसाखी के दिन जो हुआ था उसमें इन्होंने छोड़ा था। और गांधी जी ने भी अपना टाइटल छोड़ दिया था, ठीक है, केसरी हिंद करके उन्होंने उनको टाइटल दिया गया था, ठीक है, तो इस वजह से वो टाइटल भी उन्होंने छोड़ दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 86 क्वेश्चन। 86 क्या कह रहा है कि the non cooperation movement was suspended in February 1922। एक और चीज मिल गई आपको, डेट मिल गई यहाँ पे, मंथ मिल गया है। फरवरी के महीने में नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट को सस्पेंड किया गया था, कॉल ऑफ किया गया था, ठीक है। तो आ, किस इंसिडेंट की वजह से, ये मैं पहले बहुत बार बोल चुका हूँ, तो आप सबको पता होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो सीधा सीधा ए है, तो Chauri Chaura incident is the right answer for this question, ठीक है, जिसमें बहुत सारे पुलिस वालों को जला दिया गया था, जिस वजह से महात्मा गांधी को, ठीक है, बरदौली में इसको कॉल ऑफ करने का, कॉल ऑफ करने में मजबूर होना पड़ा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतने ही क्वेश्चन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और ज़्यादा अच्छे क्वेश्चन के साथ। सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.